Hello everyone, welcome to Better Minds. मेरा नाम है शुभम और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Plasma Therapy के बारे में। आपने आजकल देखा होगा काफ़ी ज़्यादा NEWS में जो ये वर्ड है Plasma Therapy, ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे चल रहा है। देखिए, और अभी क्या हुआ है, रिसेंटली ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को यहाँ पे जो हमारे, अ, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने भी यहाँ पे क्या बोला है कि जो Plasma Therapy है उन्होंने चार लोगों के ऊपर इसको टेस्ट किया है और उन चारों का ही जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव निकला है। तो यहाँ पे जो रिजल्ट्स है Plasma Therapy के वो हमको काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं और इससे काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं यहाँ पे, अभी तो वैसे क-, काफ़ी कम ही लोगों के ऊपर किया गया है, लेकिन जहाँ पे भी ये किए गए हैं टेस्टिंग, तो जैसे दिल्ली में चार लोगों के ऊपर करी गई है तो वो चारों के चारों जो लोग हैं वो यहाँ पे रिकवर हो चुके हैं हमारे COVID-19 से। तो सबसे पहले इस वीडियो में तो हम बात करेंगे कि जो हमारा Blood होता है वो किस तरीके से किन-किन चीज़ों से बना हुआ होता है और उसके बाद Blood के अंदर जो Plasma होता है उसका क्या रोल रहता है यहाँ पे। उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा Plasma Therapy क्या होती है, क्योंकि देखिए जब तक आपको Blood और यहाँ पे Plasma के बारे में नहीं पता होगा तब तक आप Plasma Therapy को नहीं समझ पाओगे। उसके बाद at the end of the video मैं यहाँ पे बात करूंगा कि Plasma Therapy क्या हमारे लिए जो है वो परमानेंट सोल्यूशन है और Plasma Therapy करने के बाद हमको कौन-कौन से यहाँ पे चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं कि जिसकी वजह से जो हमारी Plasma Therapy है उसमें हमको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे हमारी वीडियो को सबसे पहले Blood के कंपोनेंट से। तो Blood के देखिए मेनली क्या होते हैं, यहाँ पे हमारे फोर कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट तो होता है Plasma, जो कि हमारे Blood का 55% अप्रॉक्सीमेटली कॉन्स्टिट्यूट करता है। सेकंड जो मैं कंपोनेंट की बात करूंगा वो होता है हमारा रेड Blood सेल्स, यानी कि यहाँ पे आरबीसीज भी इसकी शॉर्ट फॉर्म को बोलते हैं। तो यहाँ पे जो आरबीसीज होते हैं वो अप्रॉक्सीमेटली 45% होते हैं हमारे Blood के अंदर। और लास्ट के जो हमारे दो बचते हैं वाइट Blood सेल्स और हमारे जो प्लेटलेट्स होती है, ये दोनों मिला के अप्रॉक्सीमेटली 1% से भी कम अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट तो होते हैं ये, लेकिन काफ़ी कम अमाउंट में हमारे Blood में प्रेजेंट होते हैं। अब जो सबसे यहाँ पे Plasma Therapy के लिए इन चारों कंपोनेंट में से जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है हमारा यहाँ पे Plasma, क्योंकि नाम से ही पता लग रहा होगा Plasma Therapy, तो इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे Plasma ही है। देखिए Plasma क्या होता है, हमारा एक येलोइश कलर का एक फ्लूइड होता है हमारे, अ, ये Blood में प्रेजेंट होता है। तो इसमें क्या होता है, हमारा जो Plasma होता है वो अप्रॉक्सीमेटली उसमें 90 टू 95% तो वाटर होता है और बचा हुआ 5 टू 10% जो होता है इसके अंदर हमारा काफ़ी सारे प्रोटीन्स हो गए, हमारा जो डाइजेस्टेड फूड होता है, हमारा कॉमन सॉल्ट हो गया और ऐसी वेरियस जो चीज़ें वो यहाँ पे प्रेजेंट होती है। अब यहाँ पे यही क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके ही अंदर Plasma के अंदर इन सब चीज़ों के अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ प्रेजेंट होती है जिसको कि हम यहाँ पे कहते हैं Antibodies. अब देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे दो टर्म्स बहुत ज़्यादा यूज होने वाली है, antigens और Antibodies. Antigens क्या होता है, कोई भी फॉरेन पार्टिकल जो हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है, जैसे कि कोई वायरस हो गया, प्रोटोजोआ हो सकता है, कोई बैक्टीरिया हो सकता है, जो कि हमारी बॉडी को हार्म पहुंचाएगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पे Antigen कहते हैं। यानी कि बाहर से आया हुआ कोई भी हमारा ऐसे कोई जेनेटिक मटेरियल जिसका है जो कि हमारी बॉडी को हार्म पहुंचा रहा है। सेकंड अब मैं बात करता हूँ Antibodies की, जो कि हमारे Plasma में प्रेजेंट होती है, जैसा कि मैंने अभी बताया। तो यहाँ पे Antibodies क्या होती है हमारी, Antigen से जो क्या करेंगी यहाँ पे लड़ेंगी और जो बाहर से वो फॉरेन पार्टिकल आया है मेरी बॉडी के अंदर उनको क्या करेंगी यहाँ पे किल कर देंगी। तो ये होता है मेरा Antibodies. तो Antibodies का यहाँ पे जो मेन रोल है वो यहाँ पे Antibodies का ही है पूरे के पूरे Plasma के अंदर। देखिए अब सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि Antibodies कैसे डेवलप होती है। मान लीजिए किसी पर्सन के अंदर नॉर्मली मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ, जो हमारा कोरोना वायरस है वो एंटर कर गया। अब क्या होगा, जब वो कोरोना वायरस उसकी बॉडी में एंटर कर गया और अगर उस पर्सन का इम्यून सिस्टम जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है तो यहाँ पे क्या होगा, उस पर्सन की जो है इम्यून सिस्टम क्या करेगा, यहाँ पे Antibodies प्रोड्यूस करेगा उस Antigen के अगेंस्ट में। और जैसे ही ये Antibodies प्रोड्यूस होंगी, ये Antibodies क्या करेंगी, या तो देखिए दो ही यहाँ पे ऑप्शन हो सकते हैं, या तो जो उसने उसकी बॉडी में Antibodies प्रोड्यूस हुई हैं या तो वो उनसे हार जाएंगी, या क्योंकि हो सकता है बहुत कम Antibodies प्रोड्यूस हों एज कंपेयर टू जितने वहाँ पे antigens प्रेजेंट है, तो तब तो उसकी बॉडी हार जाएगी और उसको काफ़ी ज़्यादा बहुत ही सीरियस कंडीशन हो सकती है और इवन डेथ भी हो सकती है इस कंडीशन में। बट अगर इन केस अगर यहाँ पे क्या होता है, जैसा कि बहुत सारे केसेस में हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं वो रिकवर हो रहे हैं, बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जिनकी कि यहाँ पे डेथ हो रही है हमारे Covid-19 से। तो यहाँ पे क्या होगा, उसकी पर्सन की बॉडी में क्या होगा, Antibodies डेवलप हो जाएंगी। अब ऐसा नहीं है कि वो पर्सन जब ठीक भी हो जाएगा तो उसके Plasma या फिर मैं कह सकता हूँ उसके जो Blood है उसके अंदर तब भी जो है वो Antibodies वहाँ पे प्रेजेंट होंगी होंगी। अब अगर इन फ्यूचर कभी अगेन दोबारा ये जो वायरस है ये उसकी बॉडी में एंटर भी करता है, Plasma उसकी बॉडी के अंदर एंटर भी करता है अगर कोरोना वायरस, तो तब भी क्या होगा, उसकी Antibody जो है उनको याद रहता है कि हाँ इस तरीके के वायरस को मारने के लिए हमको किस तरीके का यहाँ पे Antibodies प्रोड्यूस करनी है। तो वो क्या करेंगे, एकदम से जो Antibodies है वो क्या करेंगे, उस पर अटैक कर देंगे और बहुत ही कम चांसेस है कि दोबारा उसको ये जो डिजीज़ है ये इससे सफ़र करना पड़े, क्योंकि ऑलरेडी अब की बार क्या है उसकी बॉडी इम्यून हो चुकी है अगेंस्ट this virus. तो यहाँ पे ये तरीके की हमारी जो कंडीशन है ये चलती है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे Plasma Therapy की, कि जो ये Plasma Therapy एक्चुअल में है क्या। देखिए Plasma Therapy में सिंपली क्या होता है, पर्सन का जो, जो भी हमारा जो पर्सन है जो कि Covid-19 जो डिजीज़ है या फिर जहाँ भी जितने भी, ऐसा नहीं है कि Plasma Therapy सिर्फ Covid-19 के लिए स्पेशली बनाई गई है, हम ऑलरेडी पहले भी बहुत बार क्या कर चुके हैं, इस Plasma Therapy को यूज़ करते सके हैं बहुत सारी डिजीज़ में। तो यहाँ पे क्या होता है, हम क्या करते हैं, किसी भी पर्सन के Blood को निकालते हैं, उसके बाद उसकी Blood की टेस्टिंग करी जाती है कि क्या इसके Blood में कोई अदर इन्फेक्शंस तो नहीं है। जैसे कि हो सकता है कि उस पर्सन की जो है वहाँ पे ब-, जो Blood है उसमें Antibodies तो प्रेजेंट हो, लेकिन साथ ही साथ उसको कोई दूसरी डिजीज़ भी हो जो कि उसको पहले से हो या कुछ भी ऐसी हो सकती है, और जिसकी वजह से कोई दूसरे जो पर्सन की बॉडी में अगर हम उस Blood को डालते हैं तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिर उसकी पहले Blood की टेस्टिंग होती है। जब उसके Blood की टेस्टिंग हो जाती है और हमें पता लगता है कि जो इसका Blood है वो बिल्कुल सेफ है और कोई भी इसमें अदर जो, अ, डिजीज़ या कोई भी इन्फेक्शियस कोई भी चीज़ नहीं प्रेजेंट है, उसके बाद हम क्या करते हैं, जिस पर्सन जो डोनर है हमारा, जिस पर्सन का हमने Blood निकाला है उसके Blood से क्या करेंगे, Plasma को अलग सेपरेट कर लेंगे और बाकी जितने भी आरबीसीज और ये सब जो चीज़ें बची ये अलग रह जाता है।
अब हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यहाँ पे है Plasma. तो हमारे लिए यहाँ पे सिर्फ Plasma इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम क्या करते हैं, Plasma को उसकी बॉडी से, उसके Blood से सेपरेट कर लिया और बचा हुआ जो यहाँ पे हमारा जो आरबीसीज और ये सब होते हैं वो वापस से क्या कर दी जाती है, जो पर्सन जो डोनर है उसकी बॉडी में डाल दी जाती है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा Blood ही हम निकाल रहे हैं, सिर्फ हमको Plasma चाहिए होता है, तो बाकी का जो Blood का जो कंपोनेंट बचता है वो वापस से जो डोनर है उसकी बॉडी में यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। फिर क्या किया जाता है, ये जो हमारा जो Plasma है जिसके अंदर Antibodies ऑब्वियसली बातें प्रेजेंट होंगी, क्योंकि अगर उस पहले जो डोनर है उसको अगर कभी Covid-19 हुआ है तो उसकी बॉडीज़ में उसकी जो ये Plasma में Antibodies तो प्रेजेंट होंगी, तो इस उसके ही उस Plasma को जो हमने सेपरेट किया और इसका जो हमारा यहाँ पे नाम है इसको हम कहते हैं Plasma फेरेसिस। ये जो Plasma को सेपरेट करने की जो प्रोसेस होती है और ये एक अलग एक मशीन होती है इसके लिए, उससे यहाँ पे ये करी जाती है। तो यहाँ पे हमारा जो ये प्रोसेस है Plasma फेरेसिस करने के बाद जो Plasma है वो डाला जाता है जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है जो सफ़र कर रहा है एट प्रेजेंट जो हमारा Covid-19 है उससे उसकी बॉडी में। अब देखिए होगा क्या, अगर उसकी बॉडी पहले Antibodies नहीं बना पा रही थी, हो सकता है किसी का इम्यून सिस्टम बहुत सारे लोगों का वीक होता है, नहीं बना पा रही, या फिर हो सकता है बना अगर पा भी रही है तो उतनी रेट उतना ज़्यादा कोई फास्ट नहीं है, तो तब क्या होता है, अब हमने क्या कर दिया एक्सटर्नली उसकी बॉडी के अंदर दूसरे पर्सन की बॉडी से निकाल के Antibodies डाल दी। अब क्या होगा, यहाँ पे वो जो पर्सन है जिसकी जिसकी हम हमने बॉडी में Antibodies खुद से एक्सटर्नली डाली है, अब उसकी बॉडी अंदर क्या हो जाएगा, हम उसकी बॉडी के अंदर जो Antibodies पहले नहीं बन पा रही थी अब वो आ चुकी हैं। तो अब क्या होगा, ईजिली ये जो Antibodies है ये क्या कर पाएंगी, उनसे जो कोरोना वायरस है उससे क्या कर पाएंगी, फाइट कर पाएंगी। तो यहाँ पे इस तरीके से वर्क करती है और वो जो पर्सन है वो पूरा का पूरा ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से वर्क करती है यहाँ पे हमारी जो Plasma Therapy है वो। अब देखिए यहाँ पे बात आती है कि क्या जो Plasma Therapy है वो हमारा यहाँ पे अल्टीमेट सोल्यूशन है, क्या हमें Covid-19 के लिए यहाँ पे अल्टीमेट सोल्यूशन मिल चुका है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि देखिए अल्टीमेट जो तरीका है वो तो हमारा रहेगा वैक्सीन ही। जब तक वैक्सीन नहीं बन जाती तो तब तक के लिए बस ये बहुत सारे मेथड्स है जो कि हम अप्लाई कर रहे हैं कैसे भी इस बीमारी को तब तक रोकने के लिए, जिससे कि कम से कम जो लोग हैं वो इन्फेक्ट हो और काफ़ी कम लोग जो है उनकी यहाँ पे डेथ हो बस। तो ये हमारा अल्टीमेट तरीका नहीं है। और इसके लिए देखिए अल्टीमेट तरीका क्यों नहीं है, मैं इसके यहाँ पे इसके लिए यहाँ पे चैलेंजेस बताऊंगा आपको कि क्या-क्या हमको यहाँ पे चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे। सबसे जो यहाँ पे पहला चैलेंज है वो तो यहाँ पे आता है Blood ग्रुप का, क्योंकि देखिए जो भी Recovered पर्सन है तो उसका जो Blood ग्रुप होगा तो वो एक पर्टिकुलर Blood ग्रुप को ही वहाँ पे अपना जो वो है डोनेट कर सकता है। जैसे हमारे Blood ग्रुप Blood डोनेट डोनेशन में होता है कि एक पर्टिकुलर जो Blood ग्रुप है वो एक पर्टिकुलर Blood ग्रुप को ही डोनेट कर सकता है, ऐसा नहीं कि हर किसी को डोनेट करेगा। तो वही सेम प्रोसेस यहाँ पे Plasma को डोनेट करने में भी चलती है। तो यहाँ पे पहली प्रॉब्लम तो ये देखने को मिलेगी। सेकंड जो यहाँ पे प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगी वो यहाँ पे ये है कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो Recovered जो पर्सन है उसको कोई भी अदर डिजीज़ ना हो, हो सकता है कि उसको कोई और भी डिजीज़ हो, उसकी जो Blood है उसमें काफ़ी सारे और इन्फेक्शन भी हो सकते हैं। हो सकता है वो Covid-19 से तो बाहर निकल के आ गया लेकिन उसको कोई दूसरा इन्फेक्शन है जिसकी वजह से अगर हम उसके Plasma को किसी दूसरे पर्सन के बॉडी में डालते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, जो दूसरा पर्सन है बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो भी किसी दूसरी प्रॉब्लम से इन्फेक्ट हो जाए। Covid-19 से तो वो बच जाएगा लेकिन कोई दूसरा इन्फेक्शन अगर हो जाएगा तो कोई यहाँ पे फ़ायदा नहीं होगा इस चीज़ का। थर्ड यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट जो चीज़ आती है वो यहाँ पे ही आती है कि जो पर्सन है वो क्या हुआ है, अभी रिसेंटली रिकवर हुआ है उस बीमारी से, तो उसकी जो बॉडी है वो बहुत ही ज़्यादा वीक होगी। बहुत ज़्यादा वीक होने के कारण क्या हो सकता है, यहाँ पे हम उसकी बॉडी से इतना ज़्यादा Blood तो निकाल ही नहीं पाएंगे, क्योंकि इतना Blood इसलिए नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि अगर ज़्यादा Blood निकाल लिया तो उसकी बॉडी वीक हो जाएगी और हो सकता है कि कहीं उसको और कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े वहाँ पे। तो इस वजह से क्या हो सकता है, हम उसकी बॉडी से इतना ज़्यादा Plasma निकाल ही नहीं सकते। तो अभी जो एवरेज जो चल रहा है, जो बताया गया यहाँ पे, वो कहा जा रहा है कि एक पर्सन जो कि अपना Plasma अगर डोनेट करता है तो हम उससे क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दो या फिर एक या दो ही जो लोग हैं उनको यहाँ पे ट्रीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना यहाँ पे कम रेशियो है। और आप अगर यहाँ पे देखोगे कि जो यहाँ पे Recovered जो पर्सन है वो बहुत ही कम है और जो इन्फेक्टेड जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा है। तो Recovered पर्सन का, अ, इन्फेक्टेड पर्सन को ठीक करना यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही, क्योंकि रेट बहुत कम आएगा यहाँ पे, और एक पर्सन, एक Recovered पर्सन सिर्फ दो को, दो ही लोगों को यहाँ पे ट्रीट कर सकता है, तो यहाँ पे ये सबसे बड़ा इशू आएगा। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो सबसे मेजर जो इशू है वो आएगा यहाँ पे हमारी लिटरेसी की वजह से, क्योंकि देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो लि-, अ, या तो लिटरेट नहीं है, या फिर अगर वो लिटरेट हैं भी तो यहाँ पे मेन प्रॉब्लम क्या आएगी, उनको उतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है। कहीं ना कहीं लोगों के अंदर डर है, लोग क्या करेंगे यहाँ पे डरेंगे अपने जो Blood है उसको डोनेट करने से, क्योंकि कहीं ना कहीं माइंड में ये चीज़ रहेगी कि अगर मैं यहाँ पे अभी अभी मैं क्या हूँ, एक डिजीज़ से उभर के आया हूँ, तो मैं एकदम से अपना Blood यहाँ पे डोनेट कर रहा हूँ, जबकि मेरी बॉडी में ऑलरेडी, क्योंकि उस पर्सन को ऑलरेडी वीकनेस फील हो रही होगी, तो उसी टाइम पे उसका अगर Blood डोनेट, वैसे ही Blood डोनेशन में यहाँ पे ये काफ़ी सारा, सारे रूमर्स वगैरह भी चलते हैं कि Blood, जो Blood डोनेशन से जो बॉडी है वो वीक हो जाती है बहुत ज़्यादा और बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये हो जाता है वो हो जाता है। तो ये कहीं ना कहीं ये चीज़ें माइंड में रहेंगी लैक ऑफ नॉलेज की वजह से, जिसकी वजह से बहुत ही जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा डरेगा अपने Blood को डोनेट करने में। तो आधे से ज़्यादा लोग तो ऐसे होंगे जो कि क्या करेंगे, उस बीमारी से Recovered होके आ, आ गए होंगे, लेकिन तब भी वो क्या करेंगे, अपने जो Blood है उसको डोनेट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे ये एक मेजर इशू आ सकता है। तो इसीलिए क्या हुआ था, अभी आपने अगर कल का देखा अरविंद केजरीवाल जी का जो स्पीच थी, तो उन्होंने उसमें यही बात बोली थी कि आप बिल्कुल भी इस चीज़ से डरे ना, यहाँ पे आप क्या करें, आप बहुत ही बिल्कुल बेफिक्र, बेफिक्र होकर यहाँ पे डोनेट करें जो अपना Plasma है उसको, और आपको डरने की यहाँ पे कोई भी जरूरत नहीं है, आपको कोई भी ऐसी बीमारी नहीं होगी, क्योंकि जो Plasma है वो एक पर्टिकुलर अमाउंट में निकाला जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपकी बॉडी से सारा Plasma निकाल के और बाकी लोगों में डाल दिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। वहाँ पे प्रॉपर तरीके से यहाँ पे चीज़ें वर्क करेंगी। तो I hope कि अगर आप में से जो भी ये लोग वीडियो देख रहे हैं, अगर आप में से कोई ऐसा है जो कि Covid-19 से रिकवर होके आया है, वो डेफिनेटली अपने जो Plasma है उसको डोनेट करेगा और यहाँ पे जो है अपना पैट्रियोटिज्म जो है वो शो करेगा अपनी कंट्री के टुवर्ड्स। काफ़ी ज़्यादा अच्छा मौका है आप लोगों के पास है और आप ब्लेस्ड हैं इस तरी-, इस चीज़ के लिए कि आपको ये डिजीज़ हुई और आप रिकवर होके आए और आप अब क्या कर रहे हो, दूसरे जो लोग हैं उनकी यहाँ पे जान बचा रहे हो। तो ये बहुत ही एक अच्छी चीज़ है। So this is the end of this video. I hope कि आपको यहाँ पे जो टॉपिक है Plasma Therapy का वो बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा और आपको पता चला होगा कि यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है अगर हम अपने Plasma को डोनेट करते हैं। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट या फिर हमारे चैनल से रिलेटेड कोई भी सजेशन है तो उसको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। मैं आपके डाउट्स का रिप्लाई और आपके सजेशंस को अपनी नेक्स्ट वीडियो में इंप्लीमेंट करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। मेरा नाम है Shubham and thanks for watching.